गाइज अगर आप लोग भी कोई अच्छी सी गिल्ड ढूंढ रहे हो तो भाई आप लोग एकदम सही वीडियो पे आए हो। आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि भाई आप लोग हमारी गिल्ड को कैसे ज्वाइन कर सकते हो। तो देख सकते हो गाइज हमारी गिल्ड जो है लेवल सिक्स की हो चुकी है। एंड गाइज अभी के टाइम पे मैं अपनी गिल्ड के बारे में थोड़ा सा तुम लोगों को बताऊँ तो गाइज हमारी गिल्ड जो है नाइन्टी एट नंबर पर चल रही है इंडिया में। एंड अगर मैं गाइज बात करूँ यहाँ पर गिल्ड एक्टिविटी लीडर बोर्ड के बारे में एंड गिल्ड वॉर वाले सेक्शन में जाऊँ तो गाइज उत्तर प्रदेश में गाइज हमारी गिल्ड जो है आठ नंबर पर चल रही है। और गाइज हम लोग यहाँ पर पुशिंग वगैरह करते रहते हैं। तो इस अभी के टाइम पर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है गिल्ड के, तो भाई आप लोग इजीली गिल्ड को ज्वाइन कर सकते हो। जो भी बंदे हैं वो पूरी वीडियो देख लेना अच्छे से, तुम लोग गिल्ड पूरी वीडियो देखने के बाद तुम लोग ईजिली हमारी गिल्ड को ज्वाइन कर सकते हो। एंड गाइस अभी के टाइम पे अपनी गिल्ड के प्लेयर के बारे में बात करूँ तो गाइस सारे के सारे बंदे जो है अपनी गिल्ड में एक्टिव है। एक दो बंदा थोड़ा सा हाँ कम इन एक्टिव है, बट गाइस सारे के सारे ऑलमोस्ट एक्टिव है, ठीक है। तो गाइस आप लोग ईजिली हमारी गिल्ड को ज्वाइन कर सकते हो। पूरा मैं इस वीडियो में समझाने वाला हूँ क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे ज्वाइन करना है, कहाँ से ज्वाइन करना है, तो वीडियो पूरी एंड तक देख लेना। और गाइस हाँ एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, हमारी एक गिल्ड नहीं है, हमारी टोटल तीन गिल्ड है, अड्डा आर्मी वन, अड्डा आर्मी टू, अड्डा आर्मी थ्री, ठीक है। तो गाइस तुम लोग उनमें भी ज्वाइन कर सकते हो अगर तुम लोग मेन गिल्ड में ज्वाइन नहीं कर पा रहे हो। उनके रिक्वायरमेंट मैं बताऊँगा कि उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, कैसे कैसे तुम लोग उन गिल्ड को भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलो गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस अगर मैं मेन गिल्ड की बात करूँ तो मेन गिल्ड में टोटल चार रिक्वायरमेंट है। उनमें से जो पहली रिक्वायरमेंट है वो तुम्हारी, अगर जो तुम्हारी जो है तीन रिक्वायरमेंट कंप्लीट नहीं है तो तुम लोग मेन guild join नहीं कर पाओगे। अगर चौथी तुम्हारी कंप्लीट नहीं भी है तो भी चलेगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो गाइस पहली रिक्वायरमेंट के बारे में बात करूँ तो वो है गाइस डेली तुमको मिनिमम चार घंटे या पाँच घंटे गेम खेलना ही पड़ेगा। अगर तुम लोग इससे कम गेम खेलते हो तो तुम लोग मेन गिल्ड में नहीं आ सकते हो, because guys क्योंकि अभी गिल्ड एक्टिविटी वाला पॉइंट आ चुका है। तो गाइस गिल्ड में जितनी ज़्यादा एक्टिविटी करेंगे उतनी ज़्यादा ही गिल्ड आगे बढ़ेगी, वरना गाइस अगर हम लोग इनएक्टिव प्लेयर भर लेते हैं गिल्ड में तो वो लोग गेम खेलेंगे नहीं, तो गिल्ड का लेवल उल्टा माइनस हो जाएगा और सभी का नुकसान होने वाला है एक बंदे के चलते हुए। एंड यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो हमारी गिल्ड लेवल सिक्स की है, तो हम लोग यहाँ पर ट्राई कर रहे हैं अच्छे अच्छे बंदे, एक्टिव एक्टिव बंदे भरने का। एंड गाइस जो सेकंड रिक्वायरमेंट है वो है गाइस तुमको गिल्ड वॉर वाले दिन जो कि होता है अपना सैटरडे वाले दिन शाम को साढ़े छः बजे से, तो वो तुमको खेलना पड़ेगा। अगर तुम लोग वो नहीं खेल सकते गिल्ड में आके साढ़े छः से साढ़े दस तक, तो भाई तुम लोग गिल्ड में नहीं आ सकते हो। जैसे कि मैं दिखाऊं तो गाइस हमारे चिन्मय भाई ने 198 स्कोर करा है। अगर गाइस तुम लोग भी यहाँ पर 198 या फिर टॉप वन आते हो एंड यहाँ पर मेंबर लिस्ट में भी ग्लोरी में टॉप बनाते हो, तो तुम लोग को एवरी संडे गाइस मेरी इंस्टा स्टोरी पे शाउट आउट मिलेगा, जहाँ से तुम लोग थोड़ा बहुत गिल्ड में पॉपुलर हो सकते हो और गाइस तुम्हारे थोड़े बहुत फॉलोवर भी बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये भी तुम्हारा फ़ायदा होने वाला है अगर तुम लोग यहाँ पर टॉप पर आते हो। तो गाइस अगर देख सकते हो सेकंड नंबर पर विक्टस भाई हैं, तो यहाँ पर तुम लोग अगर ये तुमको खेलना ही पड़ेगा। अगर तुम लोग गिल्ड में आते हो तो शाम को साढ़े छः से साढ़े दस बजे तक तुम लोग मैक्सिमम जितनी ग्लोरी दे सकते हो उतना तुमको खेलना पड़ेगा। एंड गाइस थर्ड जो रिक्वायरमेंट है वो है गाइस तुम लोगों को नेम चेंज करना पड़ेगा और मैक्सिमम तुमको गिल्ड वाले बंदों के साथ ही गेम खेलना पड़ेगा। अगर तुम लोग बाहर वाले बंदों के साथ में गेम खेलोगे तो भाई उससे हमारा एक्टिविटी पॉइंट इंक्रीज़ नहीं होने वाले, तो भाई वो चीज़ कहीं ना कहीं गलत हो जाएगी।
तो फिर भाई तुम लोगों को गिल्ड में किक कर दिया जाएगा। अगर तुम लोग के एक्टिविटी पॉइंट ज़्यादा नहीं बढ़ते, वीक में तुम्हारे वन थाउजेंड से कम रहते हैं या फिर पाँच सौ के आसपास रहते हैं, तो कहीं ना कहीं तुम किक हो सकते हो फिर गिल्ड से। फिर मत बोलना कि अड्डा भाई क्यों किक कर दिया, क्यों, क्या रीज़न था, तो उसका भी तुम लोगों को मैं बता देता हूँ। एंड गाइस जो हमारी फोर्थ नंबर रिक्वायरमेंट है वो है गाइस तुम लोगों को बस एक छोटा सा गिल्ड टेस्ट देना पड़ेगा, जो कि है वन बी टू में दो से तीन राउंड, तीन राउंड प्लस तुमको निकालने होंगे। अगर तुम लोग गाइस वन बी टू में तीन राउंड प्लस निकाल लेते हो तो तुम लोग डायरेक्टली मेन गिल्ड में आ सकते हो। एंड गाइस अभी मैं बात करूँ तो गाइस ऑलरेडी हमारी गिल्ड का जो है स्पेस फिफ्टी पूरा हो चुका है। तो तुम लोग सोच रहे होंगे कि भाई अड्डा भाई भरेंगे कहाँ को जब फिफ्टी स्पेस पूरा हो गया। तो गाइस इसकी टेंशन तुम लोग मत लो, जैसे ही हमारा सैटरडे आएगा वहाँ पर जैसे मैं तुमको दिखा देता हूँ इंडिविजुअल यहाँ पर होता है, जैसे मैं तुमको यहाँ नहीं जाना, रुको एक सेकंड मैं तुमको दिखा देता हूँ गाइस। जैसे तुम मैं दिखा देता हूँ कहाँ से आता है भाई गिल्ड बोर्ड वाला। अभी शायद से यहाँ पर हट चुका है वो लीडर बोर्ड वाला, नहीं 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 यहाँ से दिख जाता है। तो ऐसे यहाँ पर दिखा देता हूँ इंडिविजुअल में जाके गाइस मैं यहाँ पर टॉप वन जैसे यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं सबसे नीचे सबसे ज़्यादा कम ग्लोरी किसने दी है, तो इस तरीके से जैसे गोज भाई ने दी है। नेक्स्ट सीजन भी इस तरीके से मैं देखने वाला हूँ जो कि आने वाला है हमारा कल। तो अगर जो भी बंदा मतलब सबसे कम वो देगा अपनी ग्लोरी पॉइंट्स देने वाला है, यहाँ पर जैसे टूर्नामेंट वाले पॉइंट देने वाला है, तो उसको मैं किक करने वाला हूँ। तो गिल्ड में स्पेस हो जाएगा दो तीन बंदों का, तो वहाँ से तुम लोग आ सकते हो ईजिली गिल्ड में, ठीक है। तो जैसे ही स्पेस हो जाएगा तो तुम लोग में से दो से तीन बंदे आ सकते हो। एंड गाइस अभी मैं बात करूँ गाइस अपनी सेकंड और थर्ड गिल्ड के रिक्वायरमेंट के बारे में। सबसे पहले मैंने फर्स्ट गिल्ड के रिक्वायरमेंट तुम लोग को बता ही दी है। एंड गाइस रैंक वगैरह की भी रिक्वायरमेंट है वैसे थोड़ी सी। अगर तुम लोग गाइस स्टार जो है फिफ्टी सेवेंटी फाइव प्लस कम है, जैसे यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, जैसे देसी बालक भाई यहाँ पर गिल्ड में आए हैं, तो भाई इनके स्टार तुम लोग देख सकते हो वन ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर स्टार है। एंड यहाँ पर अगर मैं फुल मैप की बात करूँ तो nine thousand four hundred twenty eight यहाँ पर स्कोर है इनका। एंड अगर तुम लोग गाइस ऐसे स्टार हैं और ऐसे तुम लोग का स्कोर है तो तुम लोग इजीली डायरेक्टली गिल्ड में आ सकते हो। एंड अगर तुम लोग बहुत कम गेम खेलते हो तो तुम लोग नहीं आ सकते। तुम्हारा मिनिमम रैंक जो है सेवेंटी फाइव स्टार प्लस होने चाहिए और हीरोइक के दो स्टार तो मिनिमम होने चाहिए। ऐसे बंदे हम लोग नहीं लेंगे जो बिल्कुल ही फुल मैप ना खेलते हो, क्योंकि टूर्नामेंट में फुल मैप खेलने वाले बंदे ही चाहिए, क्योंकि फुल मैप में ही वो टूर्नामेंट होता है, ठीक है। तो गाइज़ अगर तुम्हारी ये रिक्वायरमेंट मीट करती है तो भाई तुम लोगों को कुछ नहीं करना, तो तुम लोग को बस हमारे Instagram पे आ जाना है। आने के बाद गाइस वहाँ पर मेरे को मेंशन कर देना अड्डा भाई मेरी सारी रिक्वायरमेंट पूरी है, और अपनी प्रोफाइल फ़ोटो के साथ में और अपनी यूआईडी भी मेरे को दे देना वहाँ पर मैसेज में। तो तुम लोग जैसी ही अपनी यूआईडी दे दोगे तो गाइस मैं तुमको कांटेक्ट कर लूँगा डायरेक्ट तुमसे और तुमको रिक्वेस्ट भेज के तुम्हारा गिल्ड टेस्ट हो गया डायरेक्टली तुम लोग गिल्ड में आ सकते हो। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ गाइस सेकंड गिल्ड के रिक्वायरमेंट के बारे में, अगर तुम लोग सेकंड गिल्ड में आना चाहते हो तो उसकी भी बहुत ज़्यादा सिंपल रिक्वायरमेंट है। तो गाइज़ अगर तुम लोग मेन गिल्ड में नहीं आ पा रहे हो तो तुम लोग हमारे सेकंड गिल्ड में भी आ सकते हो। मैं तुमको दिखाऊँ तो गाइज़ अगर जैसे मैं अपनी सेकंड गिल्ड की किसी बंदे की प्रोफाइल ओपन कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पर ट्रिपल फोर भाई हैं अपने, तो गाइस इनकी तुम लोग प्रोफाइल देख सकते हो, इनके हीरोइक में तीन स्टार है एंड फिफ्टी टू स्टार है इनके यहाँ पर सी एस रैंक में। तो गाइस अगर तुम्हारे फिफ्टी प्लस स्टार है यहाँ पर सी एस रैंक में और हीरोइक के मिनिमम एक स्टार प्लस हो प्लस है तुम्हारे रैंक फुल मैप में, तो तुम लोग हमारे सेकंड गिल्ड को ईजिली ज्वाइन कर पाओगे। अभी मैं तुमको यू आई डी तुमको दिखा देता हूँ, तुम लोग इसमें डायरेक्टली रिक्वेस्ट डाल के भी ज्वाइन हो सकते हो। इसमें छः बंदे का ऑलरेडी स्पेस है। तो यहाँ पर देख सकते हो यू I D इसकी one zero one two double one nine zero nine three. तो गाइस ये इसकी यू I D है, तो तुम लोग इसको कॉपी करके इसमें रिक्वेस्ट डाल सकते हो। एंड अगर तुम्हारे वन स्टार प्लस है या फिर फिफ्टी स्टार प्लस है, तुम लोग को डायरेक्टली गाइस हमारे गिल्ड के ऑफिसर या फिर एक्टिंग के लीडर की रिक्वेस्ट आ जाएगी, तो उसकी रिक्वेस्ट तुम लोग को एक्सेप्ट कर लेनी है। फिर वो तुम्हारा गिल्ड टेस्ट ले लेगा वन we one में, बस तुमको विन करना है। जैसे तुम लोग विन कर लोगे तो भाई तुम लोग हमारी सेकंड गिल्ड में ईजिली ज्वाइन कर पाओगे। एंड वहाँ पर भी तुम लोग को ग्लोरी का ध्यान रखना है और वहाँ पर भी तुम लोग को डेली सैटरडे वाले दिन साढ़े छः बजे से साढ़े दस बजे तक यहाँ पर जो है टूर्नामेंट खेलना है। अगर अगर तुम लोग टूर्नामेंट या ग्लोरी नहीं देते तो उसमें से भी तुम लोग किक हो जाओगे। और आने के बाद तुम लोग को दोनों ही गिल्ड में नेम चेंज कर लेना है, फर्स्ट में और सेकंड में। तो गाइस अगर मैं बात करूँ अपनी थर्ड गिल्ड के रिक्वायरमेंट के बारे में, जैसे गाइस देख सकते हो हमारी गिल्ड में थर्ड गिल्ड में जो है शिवा भाई हैं अपने। शिवा शिवा भाई की अगर मैं प्रोफाइल की बात करूँ तो गाइस इनके भी यहाँ पर तीन स्टार प्लस है एंड फोर्टी थ्री स्टार है। तो गाइस अगर तुम्हारे मिनिमम फोर्टी प्लस स्टार है सी एस रैंक में और तुम्हारे मिनिमम एक स्टार प्लस रैंक है अगर फुल मैप में या फिर तुम्हारी हीरोइक है, तो भाई तुम लोग हमारी थर्ड गिल्ड को इजीली ज्वाइन कर सकते हो। इसकी यूआईडी में अगर तुम लोग को दिखाऊं तो गाइस इसकी यूआईडी है three zero one zero eight three zero eight five eight. तो गाइस ये है इसके मतलब यूआईडी। तो तुम लोगों को कुछ नहीं करना गाइस, इसकी यूआईडी कॉपी कर लेना, इसमें भी तुम लोग रिक्वेस्ट आ सकते हो अगर तुम्हारे जो है फोर्टी स्टार प्लस है। और अगर तुम्हारे फिफ्टी हैं तो भाई तुम लोग डायरेक्टली हमारे सेकंड गिल्ड में डाल सकते हो। और तो अगर तुम्हारे sixty seventy five star plus है तो तुम लोग हमारी मेन गिल्ड में रिक्वेस्ट डाल सकते हो, ठीक है। तो गाइज़ जैसी तुम्हारी ये रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है तो तुम लोग इसमें रिक्वेस्ट डाल सकते हो। इसके भी तुम्हारे जो है ऑफिसर या फिर एक्टिंग लीडर की रिक्वेस्ट तुम पे आ जाएगी, वो तुम्हारा गिल्ड टेस्ट वगैरह ले लेंगे, तो डायरेक्टली तुम लोग उसमें आ सकते हो। एंड तो उसमें भी तुम लोग को गिल्ड टेस्ट में बस तुमको सिर्फ और सिर्फ चार राउंड निकालने हैं वन we one में अच्छा खेल के, विन मतलब विन तो नहीं करना, चार या पाँच राउंड तुम लोग अगर निकाल लेते हो वन we one में अच्छे बंदे से वर्सेस कराएंगे। और गाइस वहाँ पर तुम लोग बॉडी बॉडी नहीं मार सकते, सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर तुम लोग यूएमपी चला सकते हो। यूएमपी से तुम लोग थोड़ी बहुत बॉडी लग रही है तो लग रही है, बट तुमको स्पैम वगैरह नहीं करना, पूरी प्योर बॉडी जो मारते हैं वो वाला नहीं चलेगा सीन। एंड तुम लोगों को कट्टा वगैरह नहीं चलाना वन we one में, बस वन we one में यूएमपी तुम लोग चला सकते हो या फिर तुम लोग वन टैप वन टैप खेल सकते हो। एंड अगर मैं बात करूँ मेन गिल्ड का गिल्ड टेस्ट के बारे में, तो वहाँ पर तुम्हारा वन we to रहेगा, तो वहाँ पर तुम लोग बॉडी बॉडी भी थोड़ी बहुत मार सकते हो। कभी आज जैसे हर बार तो नहीं, कभी आज तुम लोग जैसे कट्टे से दो गोली मार सकते हो या फिर एम टेन से दो गोली मार सकते हो, बट मेनली तुमको वन टैप या फिर यूएमपी से ही गेम प्ले दिखाना है, अच्छे से अच्छा गेम प्ले। एंड वहाँ पर तुम लोग अच्छे से अच्छा गेम प्ले दिखाते हो तो तुम लोग हमारे मेन गिल्ड को भी ज्वाइन कर सकते हो। एंड सेकंड गिल्ड का भी सेम है, पूरा सब कुछ सेम है।
एंड थर्ड गिल्ड में भी आने के बाद तुमको टूर्नामेंट और ग्लोरी पे अपना जरूर से ध्यान रखना है और नेम चेंज कर लेना है। और जैसे ही तुम लोग गिल्ड में आ जाओगे तो नेम चेंज करने के बाद भाई तुम लोग आराम से गिल्ड में रह सकते हो। डेली एक्टिव रहना है, ऑफलाइन नहीं होना ज़्यादा से ज़्यादा, वरना किक हो जाओगे। तो गाइस I hope आप लोग को सबको समझ में आ गया हो इस वीडियो से। आ, तो सबको समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइस बहुत कम बंदे सब्सक्राइब करते हैं चैनल को यार, बहुत मेहनत लगती है ऐसी वीडियोज़ बनाने में, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। चलो गाइस मैं मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।